एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी जो 60 के दशक में भारत में पहली बार डिटर्जेंट पाउडर नाम का एक प्रोडक्ट लेकर आती है, मार्केट पर कब्जा कर लेती है और लोगों को ये बताने लगती है कि देखो हमारा डिटर्जेंट पाउडर इस्तेमाल करने के बाद कपड़े कितने साफ हो जाते हैं। लेकिन ठीक उसी वक्त एक 24 साल का किसान का लड़का अपना खुद का डिटर्जेंट पाउडर बनाता है, गांव कस्बे में जाकर लोगों को अपने प्रोडक्ट के बारे में बताने लगता है, लोगों का भी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, बहुत मेहनत करता है और कंपटीशन में उस मल्टीनेशनल कंपनी से आगे निकल जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ nirma डिटर्जेंट पाउडर, इस कंपनी के फाउंडर श्री करसन भाई पटेल के बारे में। nirma का नाम सुनते ही हमें सबसे पहले याद आती है 90 के दशक में टीवी पर चलने वाले उनके एड्स और उनकी वो मशहूर जिंगल, और उसी के साथ पैकेट पर सफ़ेद फ्रॉक में दिखने वाली वो क्यूट सी लड़की। nirma के कमर्शियल्स में आज तक बहुत सारे मॉडल्स और हीरोइंस आई और चली गई, लेकिन पैकेट पर दिखने वाली ये क्यूट सी लड़की आज भी वैसे ही है। nirma ने उसे आज तक कभी बदला नहीं। पार्ले के पैकेट पर दिखने वाली पार्ले गर्ल वो सिर्फ एक तस्वीर है, असल में ऐसी कोई लड़की है ही नहीं। लेकिन nirma girl के बारे में ऐसा नहीं है, वो केवल एक काल्पनिक चित्र नहीं है, बल्कि असल में वो करसन भाई पटेल की अपनी खुद की लड़की है, निरुपमा। प्यार से पिता उसे nirma कहकर बुलाते थे। करसन भाई पटेल चाहते थे कि उनकी बेटी बड़ी हो और बहुत कुछ सीखे, आगे बढ़े और खूब नाम कमाए, लेकिन समय ने उस लड़की को बड़ा होने का मौका ही नहीं दिया। बचपन में एक अनफॉर्चुनेट कार एक्सीडेंट में उस लड़की की मौत हुई और इस हादसे का करसन भाई पटेल को बहुत बड़ा झटका लगा। लेकिन अपनी बेटी का नाम बड़ा करने और अपनी बेटी को दुनिया भर में अमर करने के लिए ये पिता पागल सा हो उठा और दिन रात रिसर्च करने लगा। करसन भाई पटेल ने उन दिनों केमिस्ट्री में बीएससी की डिग्री हासिल की थी और गुजरात सरकार में वो माइनिंग डिपार्टमेंट में गवर्नमेंट सर्वेंट के तौर पर काम कर रहे थे। वो सारा दिन ऑफिस में काम करते थे और शाम को लौटने के बाद घर के बैकयार्ड में डिटर्जेंट पाउडर बनाने का केमिकल फॉर्मूला खोजने के लिए बहुत एक्सपेरिमेंट करते थे। कई सारे एक्सपेरिमेंट के बाद आखिरकार उन्हें अपने काम में सफलता मिली और उन्हें शुद्ध देसी डिटर्जेंट पाउडर बनाने का एक फॉर्मूला मिल गया। उस समय मार्केट में सर्फ एक्सेल एकमात्र ऐसी कंपनी थी जो डिटर्जेंट पाउडर बनाती और बेचती, लेकिन ये प्रोडक्ट सिर्फ अमीरों को पसंद था और अमीर लोग ही इसे अफोर्ड कर सकते थे। गरीबों को भी ज़रूरत थी, लेकिन गरीब लोग इसे अफोर्ड नहीं कर सकते थे। करसन भाई ने इस गैप को भांप लिया और मार्केट में उन्होंने तुरंत अपना प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया, nirma डिटर्जेंट पाउडर। जहां सर्फ एक्सेल की कीमत 13 रुपये प्रति किलो थी, वहीं पर करसन भाई ने अपने प्रोडक्ट की कीमत रख दी सिर्फ 3 रुपये पर केजी।
सर्फ एक्सेल से भी 4 गुना सस्ता। उस समय करसन भाई बहुत छोटे प्लेयर थे। उनका बिजनेस केवल उस शहर में चल रहा था जहां वो रहते थे और आसपास के कुछ गांव में, इसलिए सर्फ ने उन्हें उतना सीरियसली नहीं लिया और अगर लेते भी तो भी सर्फ एक्सेल को अपना प्रोडक्ट 4 गुना सस्ता करके बेचना उनके लिए पॉसिबल नहीं था, क्योंकि उन्होंने सर्फ एक्सेल को एक प्रीमियम प्रोडक्ट के रूप में प्रमोट किया था। और जब कंपनी किसी प्रीमियम प्रोडक्ट के दाम बहुत सस्ता करके बेचती है तब लोगों को डाउट आने लगता है और लोगों का भरोसा उठने लग जाता है। After all it's a game of trust, if you lose the trust you will lose the market. और कीमत कम रखने की दूसरी वजह यह है, उस समय लोगों को लगता था कि डिटर्जेंट पाउडर सिर्फ अमीरों के लिए है या अमीरों के चोचले है। डिटर्जेंट पाउडर के बारे में लोगों के इस माइंडसेट को वो चेंज करना चाहते थे। वो ये मैसेज देना चाहते थे कि भाई डिटर्जेंट पाउडर की ज़रूरत तो गरीबों को भी है और गरीबों की ज़रूरत पूरी करने के लिए ये लो मेरा प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है। और कीमत कम रखने की वजह से इस मैसेज को उन्होंने अच्छी तरह से कन्वे कर दिया। करसन भाई ने एक अच्छा खासा प्रोडक्ट बना लिया था, कीमत भी कम रखी थी, लेकिन असली प्रॉब्लम अब आने वाली थी, माल बेचने की। क्योंकि माल बेचने के लिए उनके पास कोई आदमी ही नहीं था, वो अकेले ही उनके बिजनेस के वन मैन आर्मी थे। दिन रात मेहनत करके वो अकेले ही माल बेच भी लेते, लेकिन दूसरी तरफ उनकी जॉब भी तो चल रही थी। और उन दिनों बिजनेस के लिए जॉब छोड़ने की लग्जरी एक मिडिल क्लास आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता था। इसलिए रोज काम पर आते जाते समय वो अपनी साइकिल पर सैकड़ों पैकेट रखते और रास्ते में अपना माल बेचने के लिए हर घर जाते। माल अच्छा था, सस्ता था और अगर माल पसंद नहीं आता तो वो लोगों को मनी बैक की गारंटी भी देते। अमीरों को 13 रुपए में मिलने वाली चीज़ मुझे 3 रुपए में मिल रही है और ऊपर से मनी बैक की गारंटी भी, ये सोचकर आम आदमी उनसे बहुत सारा माल खरीदने लगा और उधर करसन भाई खुश होने लगे क्योंकि उनका बिजनेस अब चल पड़ा था। धीरे धीरे उनका बिजनेस अब सेट हो रहा था, लेकिन अब जॉब में रहकर बिजनेस को और बढ़ाना पॉसिबल नहीं है, ये महसूस करने के बाद उन्होंने तुरंत अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया और अब फुल टाइम वो बिजनेस करने लगे। जैसे जैसे कंपनी का एक्सपांशन हुआ, nirma ने सबसे पहले अहमदाबाद कैप्चर किया और बाद में पूरे गुजरात में फैल गई। अब करसन भाई को पूरे देश में फैलना था, उन्हें गुजरात से आगे निकलना था। लेकिन उसी दौरान एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई। अगर जल्द ही कुछ नहीं किया जाता तो कंपनी बैंकरप्ट हो जाती। कंपनी की फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ख़राब चल रही थी। कंपनी का बैलेंस शीट का बैलेंस पूरी तरह से ढल चुका था। माल बिक रहा था, प्रोडक्ट जा रहा था, लेकिन पैसे ही नहीं आ रहे थे। 3-6 महीने की क्रेडिट पीरियड के बाद भी जब कंपनी का आदमी दुकानदार से पैसे मांगने जाता तब दुकानदार कहता तुम्हारा माल ही खराब है, लोग इसे पसंद ही नहीं करते, माल बेचने में बहुत दिक्कत आ रही है। ऐसे कुछ भी बहाने बनाकर दुकानदार पैसे देने से मना करता और इसके चलते कंपनी में कैश फ्लो की प्रॉब्लम आ गई थी।
करसन भाई ने इस प्रॉब्लम के ऊपर सॉल्यूशन लाने के लिए अपना बनिया वाला दिमाग चलाया। उन सबसे पहले तो उन्होंने दुकानदारों से अपना सारा माल वापस मंगवाया और गोडाउन में स्टोर करवाया। पैसे देने की बला टली, इस चक्कर में दुकानदारों ने भी सामान लौटा दिया। इसी बीच उन्होंने बहुत सारा पैसा लगाकर एक बहुत बढ़िया सी एडवर्टाइज बनवाई और उसे दिन रात टीवी पर चलाने लगे।
Nirma, Nirma, washing powder Nirma, washing powder Nirma, दूध सी सफेदी nirma से आए, रंगीन कपड़ा भी खिल खिल जाए, nirma ने बांधा समा, washing powder nirma, थोड़ा सा पाउडर और झाग ढेर सारा, घर भर के कपड़ों को पल में निखारा। हेमा, रेखा, जया और सुषमा, सबकी पसंद nirma, washing powder nirma.
करीब करीब एक महीने तक इस एडवर्टाइज का उन्होंने इतना बम्बार्डिंग कर दिया कि लोगों के दिमाग में nirma ये नाम और ब्रांड पूरा फिट हो गया। उसके बाद लोग खुद ही दुकान में आकर nirma nirma की मांग करने लगे, लेकिन दुकानदार के पास तो माल ही नहीं था, जो भी था वो वापस कर दिया था। एक तरफ टीवी पर एड और दूसरी तरफ दुकानों में कस्टमर की डिमांड, दोनों ही जोर पर चल रहे थे। लास्ट में तंग आकर सारे दुकानदार करसन भाई के पास माल दो माल दो कहते हुए चले गए और करसन भाई ने उनका पैसा दो पैसा दो कहकर स्वागत किया। उसके बाद सारे दुकानदार एडवांस पेमेंट देकर माल लेकर जाने लगे और एक बार फिर कंपनी के लिए अच्छे दिन आने लगे। अब करसन भाई को कोई रोक नहीं सकता था। अपने मार्केटिंग के इस एक मास्टर स्ट्रोक के कारण वो उसी साल डिटर्जेंट किंग बन गए थे और जल्द ही nirma ने 1988 में 60% मार्केट शेयर कैप्चर कर लिया था। nirma का ब्रांड मिडिल क्लास में इतना पॉपुलर हो गया था कि सर्फ एक्सेल को कोई पूछता ही न था। क्योंकि nirma इतनी कीमत कम करना पॉसिबल नहीं था, इसलिए hindustan uniliver ने व्हील नाम का एक सस्ता ब्रांड लॉन्च कर दिया था। लेकिन nirma के सफेदी के सामने उसका भी कोई चक्कर नहीं चला और साल 2000 आते आते nirma हर महीने 1.72 लाख टन डिटर्जेंट पाउडर बेचने लगी। इतना ही नहीं, उसके बाद nirma ने हाउस होल्डिंग आइटम्स में भी और बहुत सारे प्रोडक्ट्स लॉन्च कर दिए और उनमें से बहुत सारे प्रोडक्ट्स पॉपुलर भी हो गए। इन्हीं में से एक है सौंदर्य साबुन nirma. सोनाली बेंद्रे की ये एड आप भूले तो नहीं?
तुम हुस्न परी तुम जाने जहां, तुम सबसे हसी तुम सबसे जवां।
लेकिन आज nirma कहीं नहीं है। मार्केट में nirma का शेयर 60% से घटकर 6% तक आ चुका है। आप ही याद करके बताना कि आपने लास्ट में nirma का प्रोडक्ट कब लिया था, आपको याद नहीं है। पास में इतनी बड़ी सफलता हासिल कर चुकी nirma आज फेल हो चुकी है और इसके पीछे 3 मेन रीज़न है। पहला रीज़न है ब्रांड परसेप्शन। शुरू से ही nirma की कीमत बहुत कम थी और क्योंकि ये गरीब और मिडिल क्लास का प्रोडक्ट था, इसलिए कंपनी चाहते हुए भी इस प्रोडक्ट के ब्रांडिंग और पैकेजिंग के मामले में ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाई। अगर आपको याद है तो अपनी आंखों के सामने सर्फ एक्सेल की वो कलरफुल प्रीमियम पैकेजिंग एक तरफ लेकर आओ और दूसरी तरफ वाइट ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक में दिखने वाला nirma की ये ऑर्डिनरी पैकेजिंग। 2010 तक ये सीन ठीक भी था, लेकिन पिछले 10 साल में जैसे जैसे लोगों का पर कैपिटा इनकम बढ़ने लगा, वैसे वैसे लोगों को ब्रांडेड प्रोडक्ट खरीदने की आदत लगने लगी। स्टेटस दिखाने के चक्कर में लोग महंगी चीज़ें खरीदने लगे और सस्ती चीज़ें खरीदने का मतलब क्या हम आज भी गरीब हैं, ऐसा सवाल नेक्स्ट जनरेशन से हर घर में पूछा जाने लगा। वैसे तो nirma की ज़रूरत लोगों को तब भी थी और आज भी है, लेकिन nirma का प्रोडक्ट खरीदकर लोगों को अपनी गरीबी नहीं दिखाना था, इसलिए वो nirma की ज़रूरत दूसरे ब्रांडेड प्रोडक्ट से करने लगे। सेकेंड रीज़न है लैक ऑफ इनोवेशन। शुरुआती दौर में nirma ने अपने प्रोडक्ट, मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बहुत सारे इनोवेशन लेकर आई थी, लेकिन बाद में इन सारे इनोवेशन को nirma ने कम कर दिया। मार्केटिंग के बारे में बात किया जाए, आपको nirma के 80s और 90s के एड्स आज भी याद आते हैं जिंगल के साथ, लेकिन क्या पिछले 1 या 2 दशक से कोई भी एड या जिंगल आपको याद आ रहा है? नहीं है। मार्केटिंग में एक कहावत है, if you are out of sight you are out of mind. तीसरा कारण है बैड मार्केटिंग। बीच में nirma ने अपनी ब्रांड परसेप्शन को बदलने की कोशिश की, इसलिए वो nirma ब्लू, nirma एक्टिव और nirma एडवांस जैसे प्रोडक्ट भी मार्केट में लाए और उसके बाद ऋतिक रोशन जैसे हैंडसम एक्टर को अपने एड्स में ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर लिया और यहीं पर गलती कर दी। डिटर्जेंट पाउडर जहां पूरी तरह से महिलाओं का डोमेन है, वहां ऋतिक जैसे पुरुषों का क्या काम, ऐसा सोचकर लोगों ने उस एड को और उन प्रोडक्ट्स को दोनों को भी नकार दिया। मार्केटिंग के जिस एक मास्टर स्ट्रोक की वजह से nirma ने अपना ब्रांड बनाया था, उसी मार्केटिंग को गलत तरीके से करने के लिए nirma ने अपना ब्रांड बिगाड़ भी दिया था। Marketing works only if you do it right. Nirma की इस कहानी से हमें 3 बातें सीखने को मिलती है। First thing, never say no to any work. Karsan भाई अगर उन दिनों साइकिल पर जाकर पाउडर बेचने के लिए ना करते, हर घर जाकर अपने प्रोडक्ट के बारे में बात करने के लिए ना करते, तो आज वो nirma का 35,000 करोड़ रुपए का साम्राज्य निर्माण ही नहीं कर पाते।
कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, काम काम होता है। अगर आप एक यंग एंटरप्रेन्योर हो तो आपके ऑफिस में झाड़ू मारने से लेकर पर्चे बांटने तक के किसी भी काम को कभी ना नहीं कहना। Second thing, never settle for less. Karsan भाई के पास उन दिनों बीएससी की डिग्री थी, जमीन जायदाद थी, शादीशुदा थे, अच्छी खासी सरकारी नौकरी भी थी, फिर भी उनको लो लेवल पर सेटल होना राजी नहीं था। उनका मन उसके लिए परमिशन नहीं दे रहा था। इसलिए तो वो आज उनकी कंपनी में 18,000 से भी ज़्यादा एम्प्लॉयज़ को सेटल होने के लिए मौका दे रहे हैं। There is always a next level to achieve. And third important thing, never stop innovating even if you are a market leader. Top पर पहुंचने के बाद nirma ने रिसर्च कम कर दिया, मार्केटिंग कम कर दिया, इनोवेशन कम कर दिया। एज अ रिजल्ट लोगों ने nirma का प्रोडक्ट इस्तेमाल करना कम कर दिया और आज nirma कहीं पर भी नहीं है। इसलिए तो कहते हैं ना, लाइफ में सक्सेस पाना आसान है, लेकिन सक्सेस को मेंटेन करना बहुत मुश्किल है। अपनी बेटी का नाम दुनिया भर में अमर करने के लिए संघर्ष करने वाले इस पिता की कहानी आपको कैसे लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि यूट्यूब बाबा हम पे खुश हो जाए और उनके ज़रिए ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा पुश हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।